हेलो बच्चों, मैं neha sain फिर से उपस्थित हूँ आपके लिए कक्षा 12 की पुस्तक srijan के काव्य खंड का पाठ 8, कुंवर नारायण की कविताएं, एक तो kavita ke bahane और दूसरा बात सीधी थी पर। सबसे पहले हम कुंवर नारायण जी के जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं। कुंवर नारायण जी का जन्म सन 1927 में हुआ था और ये नई कविता आंदोलन के प्रमुख कवि माने जाते हैं। बच्चों, अज्ञेय जी ने जो तार सप्तक का प्रवर्तन किया था, तार सप्तक की स्थापना की थी, उनमें से तीसरे सप्तक के प्रमुख सात कवियों में इनका नाम माना जाता है। ठीक है, तो जो कुंवर नारायण जी थे, तीसरे तार सप्तक जो कि उन्नीस सौ उनसठ में आया था, के अग्रगण्य कवियों में लिया जाता है। वे अपनी रचनाशीलता में इतिहास और मिथक के माध्यम से वर्तमान को देखते हैं। बच्चों, इतिहास को तो आप जानते हो कि बीते समय का क्रमपूर्वक अध्ययन जो होता है वो इतिहास कहलाता है, और मिथक यानी कि झूठी बातों को सच मान लेना वो कहलाता है मिथक। ठीक है, तो इन चीजों को मिलाकर के वर्तमान को देखते थे। उनका रचना संसार व्यापक है, बहुत विस्तृत है। 1950 के आसपास काव्य लेखन की शुरुआत करने वाले कुंवर नारायण ने कविता के साथ साथ कहानियों, लेख व फिल्म समीक्षाएं भी लिखी। फिल्म समीक्षाएं मतलब फिल्मों से संबंधित समीक्षाएं भी लिखी थी उन्होंने। उनका कहना है, कविता मेरे लिए कोई भावुकता की हाय हाय ना होकर यथार्थ के प्रति एक प्रौढ़ प्रतिक्रिया की मार्मिक अभिव्यक्ति है। उन्होंने कविता के बारे में ये बात कही थी कि कविता जो है उनके लिए भावुकता की हाय हाय नहीं, यानी भावनाओं को व्यक्त करने की एक माध्यम नहीं है उनके लिए। वो क्या है उनके लिए? यथार्थ के प्रति एक प्रौढ़ प्रतिक्रिया की मार्मिक अभिव्यक्ति उनके लिए। यथार्थ यानी कि जो वास्तविकता है उसके प्रति एक प्रौढ़ प्रतिक्रिया, यानी एक जो थॉट होती है एडल्ट की, बड़ी सोच जो होती है, यानी जो परिपक्व व्यक्ति की जो सोच होती है वो रखते हुए, मतलब उनकी जो अभिव्यक्ति थी वो किसके अनुसार थी? बहुत व्यापक थी, बहुत विस्तृत थी। ठीक है, तो उस हिसाब से उसकी अभिव्यक्ति थी। क्या चीज उनकी कविता है। उनके प्रमुख कविता संग्रह हैं चक्रव्यूह, परिवेश, हम तुम, अपने सामने कोई दूसरा नहीं, वह इन दिनों। और आपकी जो कविता ली गई है कौन सी kavita ke bahane, ये इन दिनों काव्य काव्य ग्रंथ से ही ली गई है। आत्मजय तथा वाजश्रवा के बहाने उनके दो खंड काव्य है। आकारों के आसपास इनका कहानी संग्रह है और इनके अलावा आज और आज से पहले नामक समीक्षा ग्रंथ भी लिखा है। ठीक है बच्चों, उनके काव्य खंड कौन कौन से हैं? एक तो आत्मजयी और वाजश्रवा, फिर उनके आकारों के आसपास ही क्या है, इनका कहानी संग्रह है, और आज और आज ये क्या है, इनका समीक्षा ग्रंथ है। ठीक है, और अब जो आपकी पुस्तक में उनकी कविता है, उस कविता में kavita ke bahane भौतिकता एवं यांत्रिकता के दौर में कविता की महत्ता को दर्शाती है। बच्चों, कवि के बारे में कहावत है कि जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, अर्थात जो कवि होता है वो अपनी कल्पनाओं के माध्यम से कहीं पे भी जा सकता है। उसकी कल्पनाओं का आकाश इतना असीमित होता है कि वो अपने कल्पनाओं के माध्यम से किसी भी देश में जा सकता है, किसी भी परिवेश में जा सकता है, किसी भी व्यक्ति के पास में जा सकता है, ईश्वर के पास में जा सकता है। तो कहने का माध्यम क्या है, कविता जो होती है, कविता की जो कल्पनाएं होती है या कवि की जो कल्पनाएं होती है, जो कवि कविता के रूप में उभर कर आती है, वो उनकी उसकी जो अभिव्यक्ति होती है वो बहुत विस्तृत होती है, उसकी कोई सीमा नहीं होती है। वही इस कविता में भी बताया गया। कविता की उड़ान सीमातीत है, जिसकी कोई सीमा नहीं होती, कविता की उड़ान होती है। कविता का खिलना किसके जैसा, फूलों के जैसा, उसकी महक भी सीमातीत है, यानी कविता की जो खुशबू होती है वो कभी मुरझाने वाली नहीं होती है। कभी जो कविता रूपी फूल होता है वो कभी भी मुरझाता नहीं है, उसकी जो सुगंध है, उसका जो आनंद है, वो आने वाली पीढ़ियां मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी रहती है। जैसे रामचरितमानस जो तुलसीदास का ग्रंथ है वो पंद्रह सौ की पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी के अंतर्गत लिया गया, लेकिन आज भी उसकी जो पाठ किया जाता है वो पाठ आज भी किया जाता है। तो अपनी रचना के माध्यम से कवि उसकी जो खुशबू है वो कई समय तक बनी रहती है, लेकिन जो फूल होता है उसकी खुशबू एक सीमित समय के लिए होती है। ठीक है, फिर है बच्चों के असीम सपनों की तरह कविता का दायरा भी असीम है। जहां भी सृजनात्मक ऊर्जा होती है वहां सीमाओं के दायरे स्वतः टूट जाते हैं। चलो पढ़ते हैं kavita ke bahane. अब यहाँ पर कवि ने कविता को किन किन मतलब किन किन चीजों से तुलना की है। कवि ने सबसे पहले तुलना करी है उसकी चिड़िया से, फिर तुलना करी है फूल से, और उसके बाद में तुलना करी है बच्चे से। कैसे? देखो, कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, कि कविता की जो उड़ान है वो चिड़िया के बहाने से हम समझ सकते हैं। कैसे? कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने, कि जैसे चिड़िया उड़ान भरती है आसमान में, चिड़िया की उड़ान जो होती है वैसे ही कविता की उड़ान होती है। कविता भी आसमान में अपनी उड़ान से उड़ती है, अपनी कल्पनाओं के माध्यम से कविता आसमान में विचरण करती है, उड़ती है। कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने, जितनी सीमा चिड़िया की है, यानी चिड़िया क्या होती है, ज्यादा से ज्यादा कुछ दूरी तक उड़ सकती है, लेकिन कविता जो है वह कल्पनाओं के माध्यम से बहुत बड़े आकाश में या बहुत दूर तक, मतलब कोई सीमा नहीं है कि वो कितनी दूर तक जा सकती है, बाहर भीतर, इस घर उस घर। कविता के पंख लगा उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने, चिड़िया चिड़िया जो होती है वो या तो इस घर में फुदक लेगी, इस घर में उड़ लेगी, आने वाले नेक्स्ट घर में कूद लेगी, या उसका एक सीमित दायरा होता है जहां तक वो उड़ सकती है। लेकिन कविता जो होती है, कविता का कोई सीमित दायरा नहीं होता है। कविता जहां चाहे, जैसे चाहे, जितनी दूरी तक चाहे, जितना आसमान में चाहे या जितने क्षेत्र में चाहे, वो वहां उड़ सकती है। अर्थात चिड़िया की जो सीमा, चिड़िया की जो उड़ान होती है वो सीमित होती है, जबकि कविता की जो सीमा होती है उसकी कोई सीमा नहीं होती है, वो असीमित होती है। इसलिए कविता की उड़ान चिड़िया नहीं जान सकती है।
तो पहले वाले पद के अंदर हमने क्या देखा कि कविता की तुलना किससे की गई है, फूल, सॉरी कविता की तुलना की गई है चिड़िया से, ठीक है, जिसमें चिड़िया की उड़ान तो सीमित होती है लेकिन कविता की उड़ान सीमित नहीं होती है, वो असीमित होती है। अब यहाँ पर कवि ने कविता की तुलना करी है फूल से। देखो कैसे, कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कि कविता क्या है, एक फूलों की तरह खिलती है, यानी जैसे फूल अपनी सुगंध चारों ओर फैलाता है वैसे कविता यानी कवि की जो रचना होती है वो आज नहीं कल नहीं बल्कि आने वाले वर्तमान में या पिछला जो समय बीत गया उनमें कंटिन्यू बनी रहती है। यानी मैंने आपको रामचरितमानस का उदाहरण बताया, उसके अलावा आप देखो श्रीमद् भागवत है, महाभारत है, आप लोग उनको पढ़ते आ रहे हो, या फिर आप कोई सी भी ऐसी रचना देख लो जो साहित्य में अपना अनूठा योगदान दे रही है, तो वो सारी की सारी कविताएं कैसी हैं, फूलों की तरह खिली हुई हैं, जो हम अपनी पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित कर रहे हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी हम उनको सौंप रहे हैं पढ़ने के लिए। आप सुंदरकांड पढ़ते हो, हर मंगलवार शनिवार पढ़ते हो, हनुमान चालीसा पढ़ते हो, आरतियों का जो संग्रह आप आरतियां गाते हो, वो सब क्या है, पहले के जमाने में लिखी हुई है ना, यानी जो समय बीत गया उनमें लिखी हुई है, लेकिन आज भी आप उनका पठन करते हो, पाठन करते हो, बच्चों को सिखाते हो। तो वैसे ही कविता जो होती है वह फूलों की तरह खिलने वाली होती है, लेकिन कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, फूल तो थोड़े दिन खिल करके मुरझा जाता है, उसका ज्यादा से ज्यादा जो खुशबू रहेगी वो दो दिन तीन दिन रहेगी, लेकिन मुरझाने के बाद में उसकी कोई खुशबू नहीं होती, उसका समूल नष्ट हो जाता है बच्चों। लेकिन कविता जो होती है वो उस कविता की खुशबू कभी भी नहीं मरती है, वो जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी, यानी जैसे जैसे वो विकसित होएगी, जैसे जैसे उसको लोग पढ़ेंगे वैसे वैसे इसकी खुशबू फैलेगी, वो विकसित होगी, चारों ओर अपनी खुशबू फैलाएगी, बाहर भीतर इस घर उस घर, जैसे चिड़िया इस घर से उस घर में, इस, इस घर से उस घर में, इस घर इस छत से उस छत पे जाती है, वैसे ही फूलों की खुशबू जो होती है उसका भी दायरा सीमित होता है। वो इस घर में उगी हुई, इस घर में अगर फूल उगे हुए हैं तो दूसरे वाले घर में उसकी खुशबू आएगी, ज्यादा से ज्यादा आसपास के वातावरण में उसकी खुशबू रहेगी, ठीक है। इसीलिए फूलों की जो खुशबू होती है वो सीमित होती है, लेकिन जो कविता होती है उसकी खुशबू सीमित नहीं होती है, वो भी असीमित होती है, ठीक है। तो बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने कि अगर फूल बिना मुरझाए महक सके तो ही उनकी महत्वता होती है, महत्वता होगी किसकी तरह, कविता की तरह। लेकिन कविता जो होती है वो बिना मुरझाए अपनी यश कीर्ति, अपनी जो खुशबू है वो चारों ओर वातावरण में फैलाती है। अब है कविता की तुलना यहाँ पे कवि ने की है एक बच्चे से, और ये एकदम सही है। कैसे देखो, कविता एक खेल है बच्चों के बहाने। कविता को क्या बताया यहाँ पे, बच्चों के द्वारा खेले जाने वाला खेल बताया है। बाहर भीतर यह घर वह घर सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने। बच्चों, जब बच्चे आपस में खेलते हैं तो बच्चे किस धर्म के हैं, किस जाति के, उनको इससे कोई मतलब नहीं है। वो ना तो जात पात देखते हैं, ना रंग रूप देखते हैं, ना छोटा बड़ा देखते हैं, उनको बस खेलने से मतलब। वो खेल खेल में आनंद प्राप्त करते हैं, ठीक है।
वैसे ही जो कविता होती है वो कविता भी बच्चों के खेल की तरह होती है। वो ना तो किसी को छोटा बड़ा मानती है, ना किसी को भला बुरा मानती है, ना वो जात पात देखती है, ना वो धर्म वगैरह देखती है, ठीक है। तो यहाँ पर कविता की तुलना यहाँ पर सीधे सीधे कवि ने किससे कर दिया, बच्चे से कर दी। जैसा बच्चा किसी भेदभाव को नहीं मानता, आज मानो उस घर में उसकी लड़ाई, उस घर दो घर आसपास में है, दोनों घर के बच्चे आपस में खेल रहे हैं और दोनों में लड़ाई हो जाती है, दोनों में लड़ाई हो रही है लेकिन उनके परिवार वाले अगर उनको लड़ लेते हैं, उन बच्चों के कारण वो परिवार वाले लड़ लेते हैं, उनमें आपस में बोलना चालना बंद हो जाता है। लेकिन वो बच्चे मासूम हैं, कोमल हृदय हैं, उनके मन में किसी प्रकार का मनमुटाव नहीं है, वो फिर बोलने लग जाते हैं आपस में। तो बच्चों के कारण जो बड़ों में मनमुटाव होता है वो बिल्कुल बेकार बात है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि बच्चे खेल रहे हैं, खेलते हैं तो लड़ेंगे भी, लड़ेंगे तो आपस में भिड़ेंगे भी, और लड़ते भिड़ने के चक्कर में अगर आप बड़े लड़ाई कर लेते हैं तो बिल्कुल निरर्थक है, क्योंकि बच्चे खेल खेल में लड़ते भी हैं, पिटते भी हैं और खेल खेल के वो अपना अपना जो मामला आता है अपने आप सुलझा लेते हैं। तो यहाँ पर कवि ने यही बताया कि कविता जो है वो एक कवि जो बच्चों के खेल होते हैं उन खेल के जैसे है, और जैसे बच्चा इस घर में उस घर में कोई भी भेदभाव नहीं करता है, बड़ों में छोटों में कोई भेदभाव नहीं करता है, काले गोरे में कोई भेदभाव नहीं करता है, ऐसे ही जो कविता होती है वो किसी में भेदभाव नहीं करती है। कविता को हर कोई पढ़ सकता है, कविता ही क्या, कवि की रचना को या किसी भी रचना को कोई भी पढ़ सकता है, उस पर कोई अंकुश नहीं होता है कि इसको ये नहीं पढ़ेगा, इसको वो नहीं पढ़ेगा, नहीं। कविता को या कवि द्वारा रचित किसी भी रचना को कोई भी पढ़ सकता है, कोई भी समझ सकता है, उसको कहीं पे भी उसकी खुशबू पहुंचाई जा सकती है और कहीं पे भी वो उड़ान भर सकती है बच्चों, ठीक है। तो सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने, जैसे बच्चा खेल खेल में सभी घरों को एक कर देता है, अभी इस घर में जा रहा है, अभी उस घर में जा रहा है, आज सामने वाले घर में जा रहा है, कल पीछे वाले घर में जा रहा है, सारे बच्चों को एक साथ ला करके वो खेलने लग जाता है। तो जैसे सभी घरों को एक करने का कार्य कौन करता है, बच्चा करता है, वैसे ही सभी को एक करने का कार्य कौन कर रहा है, यहाँ पर कविता कर रही है। अब इसकी इनकी कुंवर नारायण जी की दो कविता है, kavita ke bahane और बात सीधी थी पर। तो बात सीधी थी पर कविता का हम अगले वीडियो में पठन करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।